नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आपको पता चल ही गया होगा, सुबह से पता चल गया होगा। एक्चुअली मैं सुबह काम पे चला गया था और अभी लौटा हूँ। मेरे आ, मैंने बताया ही था कि मेरे आ, सेक्शन में जीएम इंस्पेक्शन होने को है, इक्कीस तारीख को डेट रखा गया है, तो अभी काम वर्कलोड ज़्यादा है, तो सुबह सुबह ही निकलना पड़ता है, साढ़े चार बजे उठ के खाना वाना सब चीज़ करके फिर अभी लौटे थक हार के, तो इन्फॉर्म करना था, तो मैं अपने आ, जो व्यूअर हैं उनको इन्फॉर्म कर दूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इसमें से
मैं आपको बताने जा रहा हूं एक न्यू ऐप के बारे में जो स्टूडेंट्स के बीच काफ़ी पॉपुलर होते जा रही है। चाहे कोई क्वेश्चन हो या कोई डाउट हो, कोई कंसेप्ट ना समझ में आए, बोर्ड्स हो या जेई नीट हो, पढ़ाई में कोई दिक्कत आ रही है, उसका सॉल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें सिर्फ तीन आसान स्टेप्स में। सबसे पहले प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड करें, फिर अपने फ़ोन नंबर से साइन अप करें, अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या टाइप करके उसे सबमिट करें। Filo ऐप आपको इंडिया के टॉप एक्सपर्ट फैकल्टी से 60 सेकंड के अंदर कनेक्ट कर देगा। यहाँ वीडियो ऑडियो के माध्यम से टॉप एक्सपर्ट फैकल्टी आपको आपके डाउट क्लियर करेंगे, जैसा एनिमेशन में दिख रहा है। तो दोस्तों बहुत सिंपल है ना, अगर कोई डाउट है तो आस्क Filo ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
हो सकता है पता चल गया होगा कि आ, इसमें पूछा गया था कि जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी है, please provide information about RRC zero one two thousand nineteen level one post जो है उसका एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी कौन है। और एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो इसका रिप्लाई आया है मेल के थ्रू। हालांकि इससे पहले भी पूछा गया था एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी कौन है, लेकिन उस समय ये आ, मतलब कि कह के टाल दिया गया कि ये डेटा आपके साथ शेयर नहीं किया जा सकता, क्योंकि देखिए ये चीज़ें ऐसी नहीं है कि अभी आ, पूछी गई है ये क्वेरी। ये क्वेरी तकरीबन एक से डेढ़ साल से पूछी जा रही है, लेकिन उस समय तक आपको नहीं बताया गया था और इस बार बता दिया गया है। तो यहाँ पे देखिएगा ये एग्ज़ाम कंडक्टिंग अथॉरिटी की बात की जा रही है और इसका आंसर है वो उनतीस जो दिसंबर है उसी दिन आ गए थे। देखिए यहाँ पे exam conducting authority is N S E I T. अब देखिए इसके बारे में भी वीडियो काफ़ी मैंने बनाए हैं, एक दो शायद वीडियो बना रखे हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको नहीं मिलता है और आपको लगता है कि ये कैसी एजेंसी है, इसके आ, क्या प्रॉपर आंकड़े हैं और ये कौन-कौन से एग्ज़ाम करवाए हैं, कैसे इसके क्वेश्चन आते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। आ, तो एक अच्छी चीज़ इसमें ये है कि जो लोग टेक्निकल बैकग्राउंड से नहीं थे, यानी कि मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं थे और साइंस बैकग्राउंड से नहीं थे, तो उनके लिए थोड़ा सा राहत बड़ी भरी खबर ये है कि जिस तरीके से टीसीएस ने पूछा था क्वेश्चन, उतना उटपटांग इस बार आपको नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, वो हो सकता है इसकी वजह से एक दो नंबर कट ऑफ ऊपर चला जाए, वो आ, अलग बात है। लेकिन हाँ, जो आप देखेंगे कि ग्रुप डी का एक लेवल होता है उसके अकॉर्डिंग ही लेवल आएगा, यानी कि साइंस में पूछा जाएगा तो इतना डीप नहीं जितना कि टीसीएस ने पूछ रखा था। ये तो मेरिट की बात है, लेकिन इसमें बहुत सारी डिमेरिट है। जैसा कि आपको भी पता है कि जिस तरीके की ये कंडक्टिंग बॉडी है, जिस तरीके के इन्होंने एग्ज़ाम कंडक्ट कराए हैं, प्रीवियस इसके क्या रिकॉर्ड है वो अलग मैटर है कि किस तरीके से ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। इसका क्वेश्चन का लेवल तो टीसीएस से हम कह सकते हैं कि उन्नीस ही रहता है, उससे टीसीएस लेवल पे ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा। लेकिन हाँ, क्वेश्चन के मामले में तो ये सही है, लेकिन और भी मामले जो हैं उसमें थोड़ा सा गड़बड़ ये है कि एमपी का जो एक मैं आपको दिखाऊंगा, इस पे प्रॉपर एक वीडियो बना देंगे। इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं कि ये आपका जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग बॉडी है वो आपके nseit है। इसके डिटेल ब्यौरा हम अगले वीडियो में देंगे कि ये कैसी बॉडी है, कौन कौन से एग्ज़ाम कंडक्ट कराए हैं तो रद्द करना पड़ गया था, और क्या इसमें पेपर लीक होते हैं, किस तरीके के फर्जीवाड़ा भी इसमें क्या होते हैं, क्या अगर फर्जीवाड़ा भी हुआ तो क्या आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, कैसे हो, होगा, किस तरीके से होगा, कैसे पढ़ना है, तमाम चीज़ों पे हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। ठीक है, तो ये वीडियो को यहीं पे रखते हैं। आ, अगले वीडियो के लिए बने रहिएगा चैनल के साथ, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रेलवे से संबंधित यहाँ पे आपको हर एक इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।